हमारे साथ मौझूद होंगे डॉक्टर मुहमद बिलाल सादिक साथ जिनका मैं तारूफ आपको करवाती चलूँ डॉक्टर बिलाल जो हैं फूड और बायोस प्रसेस टेक्नोलोजी में पीच्डी हैं रिसर्ट स्टूडन्स की सूपर वीएंड भी करते हैं और मजीद ये कि इससे कबल अपनी फील्ट से मुतलिक मुतदद अहम ओधों पर भी फराइस तर अंजाम दे चुके हैं जिनका तारूफ मैंने आपको इतने अच्छे से करवाया है और जिस तरह से शक्सियत मुझे लग रही है तो इनसे बात करके जानते हैं कि सस्टेनिबल फूड आखिर में है क्या असलाम लेकूम जी कैसे हैं अलहम्दल्ल्ला जी ठीक था तो बहुत शुक्रिया प्रग्राम में तुश्रीफ लाने के लिए और जिस तरह से हमने आपका तारूफ करवाया और चीज़े हमारे सामने आ रही है तो मुझे ऐसे लगता है कि हम कुछ शायद अच्छा करने जा रहे हैं तो मुझे इस ते पहले बता जें कि अपने विवर्स को में बताना चाहूंगी Sustainable food जो है basically यह क्या term है और क्या है यह Basically sustainable food system को अगर हम simplify करें तो एक ऐसा system है जो deliver करता है आपको food security and nutrition for all तो इसके लिए हमें थोड़ा सा ज़रा briefly इसको explain करना होगा food security है क्या food security basically आप देखें कि food should be available to all, सबको access होनी चाहिए food की और within available resources, अगर मैं इसको simplify करूँ कि ऐसा है कि if थोड़ी सी discrepancy है कि अगर poor और rich की discrimination है तो ऐसा नहीं है कि poor people cannot access the food, sustainable food एक ऐसा system है जो ensure करता है कि regardless of your economic status, social status as well as the means का आप कह सकते है environmental factors, food आपको access होना चाहिए और ना सिरफ access होनी चाहिए, बलके वो food आपके लिए safe भी होना चाहिए, वो food आपके लिए nutritional भी होना चाहिए, इस सारे compliment को हम अगर summarize करें तो यह sustainable food system है, आप अगर पाकिसान के scenario में इसको थोड़ा सा देखें तो हम self sufficient है, food production में, we are like wheat आप example ले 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 आप rice की example ले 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 एग्जेक्टी, sugar cane ले ले ले, milk ले ले, हम top 10 producers में आते हैं लेकिन हम food insecure हैं, insecure mean हमारी population तक food जो है properly पहुंचता नहीं है या उसकी utilization नहीं है, आप अगर इसको मैं आपको थोड़ा explain करूँ तो आप देखेंगे कि हमारी, almost 35-40% जो children है वो उनमें stunting growth, बिल्कुल ऐसे है malnutrition, और इसी तरह से आप देखे 30% जो हमारे personals है means लोग है वो protein deficient है, we distribute होने चाहिए, हर एकी access हो, आपकी production ज्यादा होनी चाहिए और कुछ policies होनी चाहिए, equal disbursement of food के लिए, इस सारे system को हम कहते है, although government is trying for that one but it will take some time, our developing countries struggle करते ही इस वजा से है कि इसमें technology की involvement है, इसमें capital की involvement है, इसमें traditional skills है, और traditional farming है, उसको replace करने की ज़रूरत है and this will take some time, इस तरह सही है, लेकिन जो equal resources है, हम देखते हैं कि उस तरह से नहीं पहुंच पाते हैं, जैसे आपने developing countries का जिक्र किया, Pakistan के लावा और बहुत सारे developing countries हैं जिनके साथ यह malnutrition जो है, Exactly, आप ऐसा देखें कि इसमें of course आप हमारे farmers का अगर scenario देखें, तो farmers के पास इतने resources नहीं होते, मैं farmers when I'm using the term farmer is हमारे country में farmers की दो categories हैं, एक तो large scale farmers जिनके पास सारे resources available हैं, जो कि आप कहलें कि 20% से जादा नहीं constitute करता, लेकिन जो major junk है, 80% का, उनके पास resources की कमी है, अब ना तो लेट स्पोज अगर आप wheat का देखें, आपकी wheat harvesting हुई है अभी, और आपने अपनी production जो है वह हमारी जरूर से ज्यादा है, लेकिन farmer, where the farmer is going to sell that one, क्योंकि आपकी जो industries हैं, उनके पास पहले ही deposit में काफी जदा wheat मजूद है, बिल्कुल इस तरह से आपने बहुत अच्छा, उनोंने उसको purchase करना है farmer से, farmer direct consumer के पास नहीं जा सकता, तो जो sustainable system है, ये ensure करता है, कि farmer जो है, direct contact हो consumer के साथ, और दूसरा उसके पास इतने resources हो, कि अगर इस किसम का scenario create होता है, तो उसको store कर सके, अब storage houses नहीं है farmers के पास, cold conditions में, अगर वो उसको sell out नहीं करेगा, तो rain का, एक rain जो है fall वो है, वो ultimately उसको fungal infection कर देगी, वो useless हो जाएगी, तो इसको implement करने के लिए ensure है कि हमारे पास technology हो, हमारे पास adoption हो, technology का use हम इस तरह हम इसमें किस तरह से कर सकते हैं, storage houses हो, post harvest technology हो, हम इसमें bio technology का element बड़ा important है, वो मैं आपको explain करूंगा later on as well, कि आप ऐसी crops जो हैं वो design करें, जो के disease resistant हो, जो के जिनकी yields ज्यादा हो, जो climate resilient हो, के climate changes को adopt करें, means that in a way, more adoptive हो, rain आ गई है, अगर rain नहीं आई, drought आ गया है, तो आपकी crops ultimately suffer करती है, तो why not to develop such varieties, either by using genetic engineering, या hybrid varieties ऐसी बनाएं, जो यह सारा scenario है, उसको absorb कर सकें, बिल्कु इस तरह से आप देखिए, हमारे जो किसान है, उनके तक पूरी information नहीं है, उनको idea ही नहीं है, उनको weather condition के बारे में नहीं बताया जाता है, पर्टिलाइजर के बारे में उस परहते हैं, और जो 20% community आप कहिए, मुझे लगते हैं, वो farmers में आती ही नहीं है, वो marketing या और दूसरे, elite कह सकते हैं, और जब ये check and balance का system नहीं होगा, तो आप बता सकते हैं कि food wastage कितना होता होगा, क्यूंकि जरूरत से ज्यादा अगर हम कोई चीज उगा रहे हैं, और हमारे तक पो पहुंच नहीं पा रही है, तो उसमें ज्यादा उनका नुक्सान हो रहे है, एक तो उनकी महनद जा रही है, दूसरों उनको जितनी महनद की है उतना उनको नहीं पैसे मिल रहे है, Exactly, food waste ना सरफ developing countries में, बलकर developed countries में भी यही same scenario है food waste का, लेकिन उसका scale different है, scale in a way कि आप देखें, कि हम ज्यादा तर food जो है उसको waste करते हैं developing countries, post harvest के बाद immediately, means के हमारे पास storage conditions नहीं है, appropriate preservation technologies नहीं है, जिसकी वजय से हमारा food waste हो जाता है, कि रखा रखा एदर कोई fungal infection हो गई है, यह contamination हो गई है, वह waste हो गया, और जो developed countries हैं, वहां consumer level पे जादा होता है, means के consumer के पास food यह utilize नहीं होता, ultimately 30-35% हम अपना food waste कर लेते हैं, जो के ultimately sustainable system के view आप कहलें, के बिल्कुल totally against है, कि जो excess या surplus food है, वो utilize होना चाहिए उन लोगों के लिए जिनके excess food की तरफ नहीं है, अगर आप यह नहीं करते, तो it means आपका system sustainable नहीं है, this you need to develop, आपके पास preservation technologies होनी चाहिए, cold storage rooms होने चाहिए, लेकिन वो obviously उन farmers के पास जरूर हैं, जो के large scale पे हैं, small scale farmers के पास नहीं हैं, और उस बचारे के पास resources भी नहीं हैं, को डिरेक्ट जाके consumer को sale out कर दे, क्योंकि यह concept अभी exist नहीं करता, लेकिन कुछ countries ने adopt किया हुआ है, आप Latin American में देखें, या आप देखें अफरीका में देखें, उनके कुछ particular countries ने किया हुआ है, का consumer empower agriculture है, जिसमें direct farmer link है, consumer के सार, consumer को भी पता है कि मैंने farmer से लेना है, और farmer को भी पता है मेरी इतनी demand है, I need to produce this much, और जैसे ही मैं produce करूँगा, यह disseminate हो जाएगा और मुझे इतने resources वापस मिल जाएगे, हमारे हाँ यह भी under process है, ठीक है, भिलार मुझे बता है कि यसे हम आपको हमें पता है कि हम agriculture country हैं, और हम महारा जो जरात पर हमें नहिसार करते हैं, और लेकिन यह देखे न कोई नई चीज हो तो हमें लगता है कि अभी storage बनाने हैं, warehouses बनाने हैं, उसका preservation के कोई तरीका कार अपनाना है, अभी तक इस पर काम क्यों नहीं किया किया कि ना, इतने साल हो गया, इसके लिए न, यहां तो government support करें, लेकिन आप government के पास भी इतने resources नहीं है को वहर farmer को support करें, तो इसके लिए लोग अब corporate agriculture की तरफ वहां जाते हैं, जहां के means that you are bound with something else, they are providing you resources, लेकिन at the same time, जो larger आप कहलें के scale farmers हैं, उन्होंने storage house बनाए हुए हैं, लेकिन वह against उनकी utilization, थोड़ी सी जो है, वह doubtful है, आप छोटी सी example ले लें, potato हमारी जाप कहलें, one of the leading crop हम use करते हैं इसको, daily life में starchy crop है, आप देखें जब इसकी harvesting होती है, तो जितने भी large scale farmer है, वह इसको store कर लेते हैं cold storage में, उसको storage का यह होता है, अगर harvesting के season में आप इसको sale out करेंगे, तो यह 30-40 rupees kilogram से उपर नहीं जाएगा, जब वह इसको store कर लेते हैं, harvesting खतम हो जाती है, demand बढ़ जाती है, supply होती नहीं है, then they bring it into the market, 100 rupees से नीचे ही नहीं आता, यह अच्छी बात किया, demand बढ़ जाती है, supply होती ही नहीं है, supply restrict कर ली जाती है, और यह गुर्बत के खात्मे में मेरा खाला, यह ज्यादा बहतर, जो आप कहना चाह रहे ही, sustainability food है, मेरा खाला यहां पर help करेगा, तो इसके लिए जब सब को पता है, आप इसके लिए कोशिश भी कर रहे हैं, तो अभी तक क्या response आया है, अभी तक देखें है, government ने in collaboration with FAO, बहुत सारे programs start की हैं, जिसमें वो farmers को educate कर रहे हैं, लेकिन obviously यह एक, आप कहलें के by choice, or by you can say, your own will participation, आप force नहीं कर सकते हैं, traditional practices को replace करना, it's very difficult, और उसके आप देखें, sustainable agriculture यही कहता है, कि आपको crop की rotation करनी चाहिए, crop rotation से मराद यह है कि आप देखें, एक दफ़ा आपने rice grow किया है, फिर आपने sugar cane किया है, फिर आप कोई और crop rotation करें, जिससे आपकी nutrition value soil की बढ़ती है, अगर आप wheat ही grow किये जा रहे हैं, grow किये जा रहे हैं, जाते हैं, erosion हो जाती है इसकी, यह आप farmer को बता हैं, लेकिन farmer को पता है, जी मैं wheat grow करूँगा तो economic gains हैं, लेकिन ultimately later on few years afterwards, वो इसको badly hit करेगा, तो यह short term gains हैं, यही conventional agriculture है, long term हम नहीं देखते हैं, क्योंकि हमने produce करना है food, जो के ultimately हमारी future generations को sufficient food provide करें, उसकी basic reason आप यहीं देख सकते हैं, कि आप देखें कि जितना food हम अब produce कर रहे हैं, क्या 20 years के बाद इतने ही food के साथ, हम अपनी population को feed कर सकेंगे, obviously, नहीं कर सकेंगे, तो आपने farmer से मुलाकात भी की होगी, उनके feedback क्या आते रहे हैं, यहां पर custom पर stick है अबे तक, कि वो उसी को ही produce करेंगे, उसी को ही grow करेंगे, तो उनका क्या कहना है? देखें, जो तो पड़े लिखे farmers है, हमारा जादातर उनके साथ interaction होता है, होना चाहिए, they should be some way, कि आप उन farmers के साथ बेंट्रेक्ट करें, government बना रही है, कुछ policies है, F.O. effectively इसमें participate कर रही है, लेकिन usually इसमें participate वो ही करते हैं, जो पड़े लिखे farmer है, वो तो definitely पहले ही यह practice कर रहे हैं, वो तो inter cropping भी कर रहे हैं, कि एक crop के साथ-साथ ही immediately दूसरी crop भी, जैसा कि आप garlic के साथ tomato को grow कर लें, तो वो तो grow करी रहे है, double benefit, resources same है, लेकिन benefits double है, यही sustainable agriculture है, minimum resources के साथ आप production increase करें, लेकिन यही चीज अगर आप और fertilizer use करने हैं, तो minimize use करने है, natural fertilizer की तरह जाएं, हमारा आजकल एक project चर रहा है, USDA के साथ हमारी university का, उसका basically हमारा main मकसद ही यह है, के उस project का नाम है fertilizer right, कि आपने minimum fertilizer use करने हैं, और natural fertilizer की तरह जाएं, और आप तो यह देखें, कि अगर आप synthetic fertilizer use करते हैं, तो ना सिरफ उसकी concentration food में आती है, वो आपके लिए hazardous है, आप देखेंगी कि आपकी export हिट होती है, इसे, export in a way के countries, European countries जो हैं, वो minute quantity permit करते हैं, हम उससे कहीं ज्यादा access करते हैं, हम export नहीं कर सकते हैं, अब India largest exporter है rice का, रिसेंटली बड़ा badly hit हुआ है, सिरफ उनकी concentration आई है, slightly एक particular आप कहलें, contaminant की, जिसकी वज़ा से drawback हुआ है, और पाकसान के लिए एक opportunity create होगी, कि हमने billions रुपीज अरन किये हैं this year, क्योंकि उस market को हमने replace किया, लेकिन अगर हम अपनी practices बेतर नहीं बनाएंगे, they will overcome that particular contaminant, and again they will take on the market. आप को भी overcome कर लेगा, मुझे ऐसे लगता है, कि farmers का इसमें कोई कुसूर नहीं है, अगर हम कह रहे होते हैं, कि पढ़े लिखे farmer हैं, आरे जो rules हैं या पर जो उनको लगता है, कि diversity के साथ चलना चाहिए वो चल रहा है, लेकिन जो नहीं पढ़े लिखे हैं, उनके पास resources नहीं है, option नहीं है, government का काम होते हैं उनको on करना, उसको येकिन दिलाना, कि अगर फसल खराब होगी तो हम हैं, लेकिन अभी जो किसानों के साथ गुजरा है, उसको देखते हुँ किस तरह से कोई चीज जो है, वो risk पर लेकर grow कर सकते हैं, तो मझे रहता है कसूर किसी का नहीं है, कसूर उन लोगों का होता है, जो ओन करते हुए चीजों को आगे नहीं आना रहता है, आप यह देखें कि अब लाट स्बोस शूगर केन प्रड्यूस की है किसी फार्मर ने, अब वो शूगर केन बचारा कंजूमर तो नहीं लेगा ना, क्योंकि उसके पास स्टोरिज के फेसिलिटी नहीं है, कवाप खराब हो कर नहीं सकता, तो उसें बचारना है तो बेच नहीं बेच नहीं है, और यह चीजें से हैं, फेक्टरी मालिकान को पता होती है, कि कहां पर उनका वीक पॉइंट और कहां पर जाकर हमने करना है, तो हम हर कोई अपने वफात के लिए काम कर रहा है, अगर हम देखे किसान हमारे मुलकाई किसा है, जो हमें खुराग वो परवाइड कर रहे होते हैं, हमें आगे जाने के लिए, अगरी कल्चर है, प्रसीजन अगरी कल्चर से मुझूब मुराद है, कि आप फर्टिलाइजर यूज करें, जितना आपको चाहिए, मिनिमम, आप देखें, हमने भी ट्राइल किये ही हैं, हमारी एक अगरी कल्चर बायो टेक्नोलोजी की टीम है, हमारे डिपार्टमेंट में, आप बायो फर्टिलाइजर यूज करें, जो के माइक्रोबियल कंसोर्शियम पर बेस करता है, और उसके मुकाबले में आप संथैटिक करें, जील्ड में कोई खास फरक नहीं आता, लेकिन जो कंटैमिनेंट्स हैं, जो संथैटिक रेमिडीज हैं, वो नहीं आती उसके अंदर, तो अल्टिमेटली यह आपको एजुकेट करने की जुरूरत है, कि आपने फर्टिलाइजर राइट यूज करना है, वाटर कंसरवेशन सिस्टम होना चाहिए, आपको environment भी safe रखना है, जो excessive use आप fertilizer's का, chemicals का करते हैं, वो उससरफ आपके लिए निकसान दे नहीं है, ultimately आपके environment के लिए है, जो chemical, fertilizer's का use है वो ज्यादा किया जाता है, उसके reason क्या होती है? देखें एक तो knowledge, lack of knowledge है, उसमें general perception है, आप ज्यादा fertilizer use करेंगे, आपकी जो crop है, वो disease resistance होगी, उसकी production बेतर होगी, ठीक है, लेकिन वो कितना use करना है, farmer excessive use करते हैं, बार-बार-बार-बार during the production of the crops, different stages पर करते हैं, जिसकी जरूरत नहीं है, गौर्वर्मेंट यह जो हम, मैंने आपको थोड़ा पहले जिकर किया है, हमारा प्राजेक्ट चरह रहा है, USDA के साथ through Pakistan Agriculture Research Council, उसमें हमें funding यह दी गई है, कि आप natural fertilizers जो हैं, उनको introduce कराएं, और use हो भी रहे हैं पाक्सान में, लेकिन वहीं बात है, कि educated farmers, the farmers who are on large scale, they are using these particular scenarios, तो यह farmers तक educate करने के लिए, हमें policies और through periodic, हमें यह deliver करना होगा, और उनको convince करना होगा, कि agriculture जो conventional practices हैं, इनको थोड़ा सा overcome करें, अगर जो traditional practices हैं, अगर इनको merge किया जाए sustainable system में, तो यह ज्यादा benefit है, क्योंकि उसमें लोगों को पता है, क्योंकि तजर्बाई भूआता है, कि हमने इस crop के बाद इस crop को utilize करना है, यह means definitely this after would be helping us, तो यह हम इस तरीके से इसको overcome कर सकते हैं, इसकी बहुन सारी example, अगर आप South East Asia में देख लें, integrated agriculture है, उसमें वह क्या करते हैं, अगर देते हैं, फिश उसमें grow कर जाती है, within a duration of crop, जब तक उसने crop डवालप करना है, और उसकी मज़ा से ना आपको fertilizer use करना है, फिश को आप feed use utilize करते हैं, वही वहां से जो produce करती है natural components, जो waste materials हैं, वही utilize होते है fertilizer के, crop yield भी बढ़ती है, आपकी fish भी develop हो जाती है, और आपका agriculture sector जो है, वह भी ultimately ज्यादा turnover देता है, मुझे बताएं कि जितने भी farmers वगएरा है, उनकी कोई campaigns वगएरा करवाई जाती है, जो उनको जाके बताया जाता है, definitely government level पर यह start हुआ हुआ है, लेकिन वही बात है कि जी गाओं में जाके, uneducated लोगों तक इस चीज़ को convey करना थोड़ा सा challenging है, government करती जरूर है, international organizations मैंने बताया, WWF है, FAO है, यह participate करती है farmer education programs में, लेकिन वही बात है कि अगर इन्होंने किसी जगा प्रोग्राम range कराया है, तो uneducated person वहां नहीं आते हैं, मैंने खुद 2-3 attend करके देखे हैं, वहां ज्यादाता educated लोग ही है, large scale farmer आएंगे, producer आएंगे, exporters आएंगे, वह लोग आते हैं, लेकिन आम farmer तक deliver करने के लिए, I think we need to make a policy, थोड़ा सा time लगेगा, लेकिन definitely लोगों को आएडिया है, इस चीज का के, if they want to sustain, or to produce a more you can say production, definitely they have to adopt this sustainable system, लेकिन अगर ये system producers तक हैं, जो दूसरे level के farmers हैं, उन तक चला गया ना, तो मुझे लगते के दूसरे farmers तक भी जाएगा, बिल्कुल जाएगा, कि हम सुनने से जादा ना, देखने पर बिलीव रखते हैं, जब पता चलता है कि कोई farmer इस तरह से करने, वो automatically उसको adopt करने की कोशिर जरूर करते हैं, और जो large scale हैं, उन में से कुछ लोग बना भी रहे हैं, इस तरह से corporate farming करके, small scale farmers को involve कर रहे हैं, कि वो अपने land को involve करें, practices करें, sharing पे आएं, ताकि कुछ बेतर production की जाए, इससे में दुनों का benefit है, तो या इसा इसा टेक ओवर कर लेगा, developed countries में भी ऐसा ही है, आप तो काम बहुत जबर्दस्त कर रहे हैं, मुझे एक बार अपने university जो आपके department हैं, वो इस सिलसले में अभी तब क्या सारा काम कर शुक है उसके बारे में बताता हूं, हमारे स्कूल में थ्री डिफरेंट डुमेंस पर हम लोग काम करते हैं, एक medical biotechnology है, एक basically biotechnology की domain है, agriculture biotechnology की food safety and quality management में है, हमारा जो agriculture biotechnology का group है, वो particularly इसी sustainable food system की तरफ है, लेकिन through genetic engineering, through आपके biotechnology, हम increase कर रहे हैं, particularly ऐसा है के phytate एक component होता है, जो के iron की और zinc की absorption को prevent करता है, wheat में होता है naturally, तो हम genetic modification के through उसको suppress कर रहे हैं, phytate की concentration low कर रहे हैं, जिससे यह होगा, के ultimately iron और zinc की absorption जो है, वो ज्यादा हो सकेगी, anemia का आपने सुनाओ का बड़ा common है, iron deficiencies होता है, particularly in आप कहलें के transgenic crops, we would be able to solve these problems, और हम इसमें field trial लगाए हैं, उसके इलावा हम wheat की production increase करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें हम trans, आप कहलें के genic wheat की, हमने वो combination set की है, जो के ज्यादा yield देता है, ultimately under the same conditions, फिर drought resistance, means कि अगर rain नहीं होती, तो क्या plant withstand कर सकता है, तो genetic modification के थुरू, ऐसे plants भी बनाए हैं, जो field जो है कर रहे हैं, तो यह हमारे different trials चलते हैं, जिसमें हम efficient use of fertilizers, यहां कहलें के phosphorus nitrogen, ऐसी crops develop कर रहे हैं, जो के ज्यादा uptake कर सकें, with minimum available resources, और ताके better yield or better production हो सकें, एक sector हमारा यह काम करता है, दूसरा sector जो हमारा food safety quality management का है, वो particularly food waste valorization पे काम करता है, means कि अगर waste produce हो जाता है, let's suppose कि fruits की peels हैं, citrus की, उन मेंसे natural preservative extract करना, और उनको utilize करना, shelf life extension करने के लिए, और इसी तरह से अगर कोई rice brand है, जो के ultimately आप देखें के rice का चिलक है, after removing the endosperm, उसमें से देखना fiber निकालना, और brand brand लिया इस तरह की products develop करना, तो यह हमारी lab में different sustainable approaches पे हम काम कर रहे हैं, ताके ultimately कुछ burden जो है reduce किया जा सके, इस तरह से यह बहुत अची approach है और क्यूंकि रूट कोस तक पहुंचना बहुत जुरूरी है, जो हम खाते हैं वही ओविसली नजर आते हैं, और हमरे पस last minute कोई पेगाम देना चाहेंगे, वस मेरा यही पेगाम है कि हमें कोई ऐसी policy जरूर डवाइस करनी चाहिए, जो हम खाते हैं वही नजर आते हैं और गवर्मेंट को जो भी पॉलिसी जो पहुंचने के लिए वह एक्दामात हैं जरूर करने चाहिए,